नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव के बारे में। पंचायत चुनाव जारी है, लेकिन आज हम जो बात करेंगे वो पंचायत चुनाव के बाद कि पंचायतों की विकास कार्य को लेकर हम बात करेंगे, क्योंकि बिहार सरकार लगातार पंचायतों के डेवलपमेंट की बात करती रही है। ऐसे में पंचायती राज मंत्री ने बड़ा ऐलान किया है। बिहार में पंचायत चुनाव जारी है, ऐसे में जीत हार की खबरें मीडिया की सुर्खियां बन रही है। बता दें कि 12 दिसंबर के बाद से पंचायत चुनाव समाप्त हो जाएगा। उसके बाद बिहार में पंचायतों के विकास कार्य में तेजी आएगी। पंचायती राज मंत्री Samrat Chaudhary ने कहा कि January से सभी वार्ड में street light लगाई जाएगी। साथ ही यह भी कहा गया है कि पाँच साल तक मेंटेनेंस करना होगा, यानी कि जो कंपनी उस street light को लगाएगी वही उसका मेंटेनेंस भी करेंगी। बता दें कि लाइन लगाने के बाद से, यानी कि बिजली आने के बाद से 70% भुगतान किया जाएगा। हर लाइट बीमित होगा और RMS के माध्यम से कहीं से भी इसकी मॉनिटरिंग की जा सकेगी। RMS से पता चल पाएगा कि कहीं लाइट जल रही है या फिर नहीं, यह सोलर street light पे होगी। यानी कि इस बार जो है बिहार सरकार अपने संसाधनों पे भी खास ध्यान दे रही है। पंचायती राज मंत्री ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पंचायत चुनाव संपन्न होने के बाद नाली, गली और जलापूर्ति योजना का सर्वे कराया जाएगा। अगर कहीं काम छूट गया है तो उसे पूरा किया जाएगा। अगर कहीं काम में अगर किसी तरह की गड़बड़ी है तो उसे जो है पूरी तरह से दुरुस्त कराया जाएगा। अभी तक एक करोड़ बीस लाख घरों में पानी पहुंच रहा है। सभी घरों में पानी पहुंचाने की सरकार की योजना है। उन्होंने कहा कि मतदाता सूची से मिलान कर सभी परिवारों को चिन्हित किया जाएगा। बचे हुए 40 लाख घरों में जल्द ही जलापूर्ति की व्यवस्था कराई जाएगी। जलापूर्ति योजना का मेंटेनेंस पॉलिसी बनाई गई है। वार्ड सदस्य को पच्चीस सौ रुपये मानदेय दिया जाएगा। जलापूर्ति योजना की देखरेख वार्ड सदस्य को करनी होगी। सभी घरों में जलापूर्ति का शुल्क को लेकर अभी जो है बिहार सरकार की तरफ से एक तरह से आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन आने वाले दिनों में उसकी भी घोषणा कर दी जाएगी। इसमें से आधी राशि जो है बाढ़ के मेंटेनेंस को लेकर रखा जाएगा। आधी खराब होने पर जो है प्रखंड स्तर पर मरम्मती का कार्य कराया जाएगा। यानी कि जो पैसे गांव से वसूले जाएंगे, जो पैसे आपको नल जल योजना के तहत वसूले जाएंगे, उसमें जो है कहा गया है कि उसके मेंटेनेंस पे जो है उन पैसों का खर्च होगा। यानी कि बाढ़ जो है उसके मेंटेनेंस की जिम्मेदारी रखेंगे। प्रत्येक प्रखंड में दो से तीन एजेंसी को इसकी जिम्मेदारी दी जाएगी। हर बोरिंग में आईटीओ लगाया जाएगा। इसमें जिला स्तर पर भी निगरानी की व्यवस्था होगी। यानी कि बोरिंग पे भी जो है इस बार निगरानी रखेगी बिहार सरकार। हमने पहले भी कहा कि बिहार सरकार इस बार street light के साथ बोरिंग पे भी जो है निगरानी रखेगी और वो जो है अपने संसाधनों को बचाने की कोशिश कर रही है। चालीस हज़ार बोरिंग में आईटीओ यानी कि चिप लग गया है। मार्च तक एक लाख चौदह हज़ार बोरिंग में भी इस तरह के यंत्र जो है वो लगाए जाएंगे। मंत्री ने बताया कि सभी वार्डों में चरणवार कचरा प्रबंधन की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि पंचायतों में छोटे स्तर की प्रोसेसिंग यूनिट लगाई जाएगी, प्रखंड स्तर पर बड़ी प्रोसेसिंग यूनिट लगाई जाएगी। पंचायत स्तर पर चार से पाँच लाख रुपए और प्रखंड स्तर पर दस से बारह लाख रुपए के खर्च होंगे। वित्तीय वर्ष 2021-2022 में एक हजार और 2022-2023 में चार हजार पंचायतों में प्रोसेसिंग यूनिट जो है वो लगाने का लक्ष्य जो है निर्धारित किया गया है। इस दौरान बोलते हुए उन्होंने यह भी कहा कि 2022 में जमीन उपलब्ध रहने पर अब हर पंचायत में पंचायत सरकार भवन बनेगा। अभी 3300 पंचायत सरकार भवन बनकर तैयार हैं, उसमें से 1600 तैयार हो चुके हैं, यानी कि अब तक जो है 3300 पंचायत भवन जो है वो निर्माणाधीन है, लेकिन उसमें से 1600 ऐसे पंचायत भवन हैं जो कि बन चुके हैं। 1700 में काम चल रहा है। सैंतालीस सौ पंचायतों में पंचायत भवन सरकार बनने वाला है। इस दौरान उन्होंने पंचायत चुनाव को लेकर बोलते हुए कहा कि ईवीएम के माध्यम से पंचायत चुनाव कराने का परिणाम अच्छा रहा है, कहीं भी अनियमितता की शिकायत नहीं मिली है, शांतिपूर्ण तरीके से पंचायत चुनाव हो रहा है। तो एक तरह से कहना कि पंचायत चुनाव को लेकर पंचायती राज मंत्री जो है काफ़ी सक्रिय दिखे। एक तो चुनाव से पहले भी वो काफ़ी सक्रिय थे, लेकिन अब जब चुनाव आखिरी स्थिति में है, 12 दिसंबर को आखिरी चरण का मतदान होगा, उसके बाद से पंचायतों में डेवलपमेंट के कार्य को लेकर जो है पंचायती राज मंत्री सक्रिय दिख रहे हैं। बिहार सरकार भी लगातार पंचायतों में डेवलपमेंट की बात करती रही है। इन सब चीज़ों के बीच में एक जो सबसे अहम चीज़ जो थी पंचायती राज मंत्री और बिहार सरकार की तरफ से कि पंचायत जो है अब आत्मनिर्भर होगा। उसी कड़ी में हम देख रहे हैं कि अब नल जल योजना के तहत जो है आपसे पैसे भी वसूले जाएंगे और उसके मेंटेनेंस का खर्च भी उसमें किया जाएगा। सबसे अहम खबर जो थी वो ये थी कि street light लगाई जाएंगी हर पंचायतों में और हर वार्ड में जो है दस street light लगाने की बात कही गई है। बिहार सरकार जो है उसके संरक्षण को लेकर भी उसमें एक चिप लगाएगी, जिससे ये पता चल जाएगा कि सोलर लाइट जल रही है या फिर नहीं, या फिर बोरिंग जो है वो चलता है या नहीं, या फिर उनसे पानी निकल रहा है या नहीं। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बिहार सरकार अब जो है वार्डों को भी हाईटेक करने जा रही है। बिहार और बिहार से जुड़े हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।